Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. आज हम कर रहे हैं geography का Class-6 का चैप्टर नंबर 6 और हम स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, पृथ्वी का कितना भूभाग है? पृथ्वी का कितना भूभाग है आप सभी जानते हैं। पृथ्वी का उनतीस प्रतिशत, ट्वेंटी नाइन परसेंट भूभाग जो है पृथ्वी का वो, अ, धरती है हमारी। और पृथ्वी का जो महासागर है वो कितने भाग में आता है पूरी धरती के? वो 71% यानी इकहत्तर परसेंट, इकहत्तर परसेंट जो भाग है वो पृथ्वी का क्या है? महासागर है, जलीय क्षेत्र है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। महाद्वीप और महासागरों की संख्या कितनी है? महाद्वीप और महासागरों की संख्या कितनी है? तो महाद्वीप में तो सभी बता देते हैं साथ, लेकिन महासागरों में बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं। तो देखिए, महाद्वीप हैं हमारे सात और चार हैं महासागर। ठीक है, आपके महाद्वीप कितने हैं? सात हैं और महासागर आपके टोटल कितने हैं? चार महासागर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्षेत्रफल अथवा जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? क्षेत्रफल अथवा जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो इसका आंसर बताइए। इसका आंसर है एशिया। एशिया जो है क्षेत्रफल और जनसंख्या की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है और ये टोटल धरती का करीबन तीस प्रतिशत हिस्सा यानी थर्टी परसेंट हिस्सा ये कवर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एशिया महाद्वीप को अफ्रीका महाद्वीप से अलग करते हैं। एशिया महाद्वीप को अफ्रीका महाद्वीप से अलग करते हैं। एशिया और महाद्वीप और अफ्रीका महाद्वीप के बीच में जो, अ, बैरियर्स हैं जो अलग इनको करते हैं वो क्या है? उसका आंसर है स्वेज नहर और लाल सागर। एशिया महाद्वीप और अफ्रीका को स्वेज नहर और लाल सागर द्वारा अलग-अलग देखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया महाद्वीप को यूरोप से अलग करता है। एशिया महाद्वीप को अभी आपने देखा था, अ, किसे देखा था? अफ्रीका से देखा था। और इसमें क्या है, आपको, अ, यूरोप से अलग जिसमें करता है उसका नाम आपको बताना है। तो उसका आंसर है यूराल पर्वत और कैस्पियन सागर। हमारा एशिया महाद्वीप है जो यूरोप से किस प्रकार अलग है? यूरोप पर्वत, यूराल पर्वत और कैस्पियन सागर इसके बीच में आते हैं जो इसको अलग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया किस महासागर से घिरा हुआ है? एशिया किस महासागर से घिरा हुआ है? तो इसका आंसर है पूर्व में प्रशांत महासागर है, उत्तर में आर्कटिक महासागर है और दक्षिण में हिंद महासागर है। इसमें तीन जगह महासागर हैं, पूर्व में प्रशांत महासागर, उत्तर में आर्कटिक महासागर और दक्षिण में हिंद महासागर इसके स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
यूरोप व एशिया के संयुक्त भूभाग को क्या कहते हैं? यूरोप व एशिया को संयुक्त भूभाग को क्या कहते हैं? यूरोप और एशिया जो है वो जो उनकी धरती है वो आपस में मिली हुई है, वो पूरी तरह अलग नहीं है। बाकी जो महाद्वीप हैं उनके बीच में जलीय सीमा है, लेकिन यूरोप और एशिया की भूमि जो है वो एक जगह ही है। तो इस वजह से इसको कंबाइंडली यानी यूरोप और एशिया को मिलाकर क्या कहा जाता है वो इसमें पूछा गया है, तो उसको हम कहते हैं यूरेशिया। उसको क्या कहते हैं? यूरेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा महाद्वीप मुख्यतः उत्तरी गोलार्ध में स्थित है? कौन सा महाद्वीप मुख्यतः उत्तरी गोलार्ध में स्थित है? तो देखिए इसका आंसर है एशिया महाद्वीप, क्योंकि एशिया महाद्वीप के कुछ द्वीप समूह ही हैं जो कि दक्षिणी गोलार्ध में पड़ते हैं, लेकिन मुख्य भूमि जो उसकी है वो पूरी तरीके से उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व का सबसे ऊंचा शिखर किस पर्वत श्रृंखला का हिस्सा है? विश्व का सबसे ऊंचा शिखर किस पर्वत श्रृंखला का हिस्सा? देखिए आप सभी जानते हैं कि विश्व का सबसे ऊंचा जो शिखर है वो माउंट एवरेस्ट है, लेकिन वो किस पर्वत श्रृंखला का हिस्सा है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो उसका आंसर है हिमालय पर्वत श्रृंखला का वो हिस्सा है। और जो हिमालय, ये इसकी ऊंचाई जो माउंट एवरेस्ट की है वो 8,848 मीटर है। इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा, ये डिफरेंट डिफरेंट बुक में अलग अलग दी गई है, लेकिन हमें यहाँ पर जब REET के पेपर की बात हम जब कर रहे हैं तो वहाँ पर RBSE के हिसाब से ही हमें आंसर टिक करना है। तो आप ये याद रखिएगा विशेष तौर पे कि 8,848 मीटर माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई यहाँ पर बताई गई है। और ये कहाँ पर स्थित है? नेपाल और चीन की सीमा पर इसे स्थित माना जाता है। कहाँ पे? नेपाल और चीन की सीमा पर जो माउंट एवरेस्ट है वो वहाँ स्थित है और ये हिमालय पर्वत श्रृंखला का हिस्सा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व का सबसे नीचा स्थान किस स्थान पर है? विश्व का सबसे नीचा स्थान किस स्थान पर है? देखिए हम ये हमने विश्व का सबसे ऊंचा स्थान देखा और ये विश्व का सबसे नीचा स्थान है और ये कहाँ पर स्थित है? ये क्वेश्चन आपके आया भी है और है क्या? मृत सागर है जो जॉर्डन इजराइल सीमा पर स्थित है और ये मृत सागर जो समुद्र तल से 418 मीटर नीचा है। और कहाँ पे स्थित है? दोबारा देख लीजिए, जॉर्डन और इजराइल सीमा पर ये स्थित है जिसका नाम मृत सागर है। समुद्र तल से ये 400 मीटर 418 मीटर नीचा स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व का सबसे बड़ा पठार जिसे बर्फीला बर्फीला पठार भी कहा जाता है का क्या नाम है? विश्व का सबसे बड़ा पठार जिसे बर्फीला पठार भी कहा जाता है का क्या नाम है? तो इसको हम सभी जानते हैं। विश्व का सबसे जो बड़ा पठार है वो क्या है? तिब्बत का पठार, जिसे बर्फीला पहाड़ भी कहा जाता है।
और ये कहाँ पर है? ये एशिया के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? एशिया की जो सबसे लंबी नदी है वो चीन में है और चीन की जो यांगटीसी नदी है वो एशिया की सबसे लंबी नदी मानी गई है। चीन में जो यांगटीसी नदी है वो एशिया की सबसे लंबी नदी मानी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्षेत्रफल अथवा जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप। देखिए आपने पहला महाद्वीप जो था वो था एशिया, और लेकिन जनसंख्या और क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? वो है आपका अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप जो है वो आपका जनसंख्या और क्षेत्रफल दोनों ही दृष्टि से करीबन दूसरा विश्व का महाद्वीप है और यहाँ पर कुल स्थान का 20 परसेंट भाग पर ये फैला हुआ है। ये कुल स्थान का करीबन 20 परसेंट भाग पर ये फैला हुआ है। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस महाद्वीप से तीनों भूमध्य रेखा, कर्क रेखा व मकर रेखा निकलती हैं? किस महाद्वीप से तीनों भूमध्य रेखा, कर्क रेखा व मकर रेखा निकलती हैं? आप सभी जानते हैं क्या होगा इसका आंसर। इसका आंसर है अफ्रीका। अफ्रीका से जो तीनों रेखाएँ हैं, भूमध्य रेखा जो है, कर्क रेखा है और जो मकर रेखा है, ये तीनों की तीनों रेखाएँ कहाँ से निकलती हैं? ये अफ्रीका से निकलती हैं। और इसी वजह से यहाँ का जो मूलतः जो क्षेत्र है वो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र माना जाता है। तो मतलब अफ्रीका का जो मेन जो पार्ट है वो किसमें आता है? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में आता है। नेक्स्ट देखते हैं। अफ्रीका महाद्वीप से यूरोप महाद्वीप को अलग कौन करता है? अफ्रीका महाद्वीप से यूरोप महाद्वीप को अलग करता है तो आपको याद होना चाहिए कौन अलग करता है? भूमध्य सागर। अफ्रीका महाद्वीप से यूरोप महाद्वीप को कौन अलग करता है? भूमध्य सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अफ्रीका किन महासागरों से घिरा है? अफ्रीका किन महासागरों से घिरा है? तो देखिए, पूर्व में हिंद महासागर और पश्चिम में अटलांटिक महासागर। अफ्रीका किन महासागरों से घिरा है? पूर्व में हिंद महासागर है और पश्चिम में अटलांटिक महासागर है इसमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है सहारा मरुस्थल, जो कि उत्तरी अफ्रीका में स्थित है। विश्व का जो सबसे बड़ा मरुस्थल है वो आपका सहारा मरुस्थल है और उत्तरी अफ्रीका में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन।
विश्व की सबसे लंबी नदी नाम क्या है? विश्व के सबसे लंबी नदी का क्या नाम है? तो आप सभी जानते हैं विश्व की सबसे लंबी नदी का क्या नाम है? विश्व की सबसे लंबी नदी का नाम है नील नदी। और ये कहाँ पर है? ये भी आपको पता है, ये अफ्रीका में है। अफ्रीका में सहारा मरुस्थल के अलावा नामिक और कालाहारी मरुस्थल भी हैं जो काफी फेमस हैं, तो इनका भी नाम आपको याद रखना चाहिए, नामिक और कालाहारी मरुस्थल, जो दक्षिण हिस्से में पड़ते हैं। चलिए, और एक बात और, भूमध्य सागर में जो ये नील नदी है कहाँ पर गिरती है? भूमध्य सागर में गिरती है। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है इससे कि जो नील नदी है, जो विश्व की सबसे लंबी नदी है, वो कहाँ पर गिरती है? भूमध्य सागर में ये गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का दूसरे दूसरा सबसे बड़ा वर्षा वनों का क्षेत्र है। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा वर्षा वनों का क्षेत्र है, तो ये कौन सा है? कांगो बेसिन। कांगो बेसिन का जो एरिया है वो वर्ष सबसे बड़ा वर्षा वनों का क्षेत्र, दूसरा सबसे बड़ा वर्षा वनों का क्षेत्र माना जाता है। और ये जो कांगो बेसिन है वो किससे बना है? कांगो नदी की वजह से बना हुआ है, जो अटलांटिक महासागर में गिरती है। कहाँ पे गिरती है? कांगो नदी अटलांटिक महासागर में गिरती है। और आपको ये बहुत अच्छे से पता है कि इसका जो विश्व का सबसे बड़ा वर्षा, ये दूसरा सबसे बड़ा वर्षावन माना जाता है, लेकिन पहला सबसे बड़ा वर्षावन कौन सा है? हम अमेजन। अमेजन के जो जंगल हैं विश्व के सबसे बड़े वर्षावनों का क्षेत्र है। और वो कहाँ पे? वो भी अपने वर्षावनों के हिसाब से ही अमेजन का जंगल अमेजन नदी के ऊपर ही पड़ा है। उसी तरह कांगो बेसिन है, वो भी कांगो नदी के ऊपर पड़ा हुआ है इसका नाम। चलिए और देखते हैं, इस वर्षावनों के पास जो भूमध्य रेखा के आसपास सवाना घास के मैदान भी है, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। ये ये जो कांगो बेसिन है इसके आसपास सवाना घास के मैदान हैं जो भूमध्य रेखा के आसपास हैं। तो इस सवाना घास के मैदान के ऊपर भी डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कहाँ पर स्थित है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, कांगो बेसिन पे है और भूमध्य रेखा के आसपास इनका क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कांगो बेसिन वर्षावनों के पास भूमध्य रेखा के पास स्थित घास के मैदान क्या कहलाते हैं? देखिए मैंने अभी आपको जस्ट बताया था, का, कांगो बेसिन वर्षावनों के पास जो भूमध्य रेखा के पास स्थित घास के मैदान है वो क्या कहलाते हैं? सवाना घास के मैदान कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? सवाना घास के मैदान कहलाते हैं। और हाँ, इन सवाना घास के मैदान एक चीज के लिए और फेमस है, वो है दो सींग वाले जो गैंडे हैं, जेब्रा है, हिरण है, अफ्रीकी शेर विशेष तौर पे है, ये जीव यहाँ पर मिलते हैं। तो इस चीज का भी आपको ध्यान रखना है कि दो सींग वाला, जो कि आपको पता है कि लुप्त होने के कगार पे है, दो सींग वाला गेंगड़ा है जो गेंडा, दो सींग वाला गेंडा, जेब्रा, हिरण, अफ्रीकी शेर विशेष तौर पे, ये सभी कहाँ हैं? ये इसी सवाना घास के मैदान के क्षेत्र में मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अफ्रीका की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला का क्या नाम है? अफ्रीका की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला का क्या नाम है? अफ्रीका की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला का क्या नाम है? एटलस पर्वत श्रृंखला। एटलस पर्वत श्रृंखला। और ये कहाँ पर स्थित है? मोरक्को से ट्यूनिशिया ट्यूनीशिया तक ये सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है। कहाँ से है? मोरक्को से ट्यूनीशिया। ये दोनों देश हैं, मोरक्को और ट्यूनीशिया। तो मोरक्को से ट्यूनीशिया तक ये फैली हुई है। इसका नाम है एटलस पर्वत श्रृंखला और ये अफ्रीका की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अफ्रीका का सबसे ऊंचा स्थान कहाँ स्थित है? अफ्रीका का सबसे ऊंचा स्थान कहाँ स्थित है? तो उसका नाम है तंजानिया में किलिमंजारो के अंदर है। तंजानिया में किलिमंजारो। और आपको बता दूं कि तंजानिया में जो किलिमंजारो है और केन्या में जो केन्या पर्वत है वो ज्वालामुखी क्षेत्र है। और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो लावा निर्मित मिट्टी के उपजाऊ क्षेत्र हैं वो पाए जाते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर काफी मतलब उपजाऊ मिट्टी पाई जाती है। तो ये भी एक अपने आप में काफी इंपॉर्टेंस रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की दूसरी सबसे बड़ी ताजे पानी की झील का नाम क्या है? विश्व की दूसरी सबसे बड़े ताजे पानी की झील का नाम क्या है? तो आपको पता होना चाहिए विश्व की दूसरी सबसे बड़ी ताजे पानी का झील का क्या नाम है? विक्टोरिया झील है। विक्टोरिया झील है। और अफ्रीका की सबसे बड़ी झील विक्टोरिया है, जो विश्व की ताजे पानी की दूसरे सबसे बड़ी झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? देखिए अभी तक हमने क्षेत्रफल और जनसंख्या की दृष्टि से जब देखा तो पहला तो एशिया था, दूसरा क्या था? अफ्रीका था। लेकिन अब हम केवल क्षेत्रफल की दृष्टि से तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप की बात कर रहे हैं, तो आपको पता होना चाहिए वो कौन सा है, वो है उत्तरी अमेरिका। क्योंकि उत्तरी अमेरिका में आपका जो मुख्यतः जो देश आते हैं वो कौन कौन से आते हैं? आपका कनाडा आ गया, यूएसए आ गया, मैक्सिको आ गया। तो ये बहुत ही विकसित देशों की श्रेणी में आ रहे हैं, विशेषतः यूएसए जो है विकसित देशों की श्रेणी में आता है। तो यहाँ पर जो जनसंख्या का प्रभाव है वो ज़्यादा है, पॉपुलेशन ज़्यादा है। तो इस वजह से क्षेत्रफल की दृष्टि से तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप भी है, जिस हिसाब से विकसित है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, उत्तरी अमेरिका किस प्रकार जल क्षेत्र से घिरा है? उत्तरी अमेरिका किस प्रकार जल क्षेत्र से घिरा है? उत्तरी अमेरिका में क्या है? देखिए उत्तर में आर्कटिक महासागर है इसके, दक्षिण में मैक्सिको की खाड़ी है, पूर्व में अटलांटिक महासागर है और पश्चिम में इसका प्रशांत महासागर स्थित है। ये देख लीजिए, उत्तर में आर्कटिक महासागर है, दक्षिण में मैक्सिको की खाड़ी है, पूर्व में अटलांटिक महासागर है और पश्चिम में प्रशांत महासागर स्थित है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
न्यू फाउंडलैंड, वैंकूवर, वेस्ट इंडीज द्वीपीय समूह किस महाद्वीप का हिस्सा है? न्यू फाउंडलैंड, वैंकूवर, वेस्ट इंडीज द्वीपीय समूह किस महाद्वीप का हिस्सा है? तो इनके बारे में आपने डेफिनेटली सुना होगा, वेस्ट इंडीज के बारे में तो बहुत अच्छे से सुना होगा। ये किसका हिस्सा है? उत्तरी अमेरिका के ही हिस्से हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तरी अमेरिका का सबसे ऊंचा पर्वतीय शिखर कौन सा है? उत्तरी अमेरिका का सबसे ऊंचा पर्वतीय शिखर कौन सा है? तो कौन सा है उसका सबसे ऊंचा? माउंट देवाली। और माउंट देवाली जो है वो कहाँ, किसका, किस पर्वत श्रृंखला का इसका है? अलास्का पर्वत श्रृंखला का हिस्सा है। माउंट देवाली जो उत्तरी अमेरिका का सबसे ऊंचा पर्वतीय शिखर है वो किसका हिस्सा है? अलास्का पर्वत श्रृंखला का एक हिस्सा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तरी अमेरिका का सबसे पुराना पुराना पर्वत कौन सा है? देखिए अपनी आपने देखा सबसे ऊंचा, लेकिन ये क्या है? उत्तरी अमेरिका का सबसे पुराना पर्वत कौन सा है? तो इसका आंसर क्या है? अपलेशियन जो है, अपलेशियन पर्वत है जो उत्तर पूर्व में स्थित है, वो क्या है? उत्तरी अमेरिका का सबसे पुराना पर्वत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तरी अमेरिका का सबसे नीचा क्षेत्र कहाँ स्थित है? उत्तरी अमेरिका का सबसे नीचा क्षेत्र कहाँ स्थित है? तो देखिए ये भी बहुत फेमस है और इसका नाम है मृत घाटी, जो कैलिफोर्निया में स्थित है। देखो कैलिफोर्निया भी बहुत फेमस है और मृत घाटी भी बहुत फेमस है। तो उत्तरी अमेरिका का सबसे नीचा क्षेत्र कहाँ स्थित है? कैलिफोर्निया में है और इसको हम क्या कहते हैं? मृत घाटी के नाम से जानते हैं। मिसिसिपी, मिसौरी और ओहियो किस महाद्वीप का अंग है? मिसिसिपी, मिसौरी और ओहियो किस महाद्वीप का अंग है? ये जो तीनों नदियां हैं, ये मिसिसिपी और मिसौरी और ओहियो हैं, ये क्या हैं? ये तीनों नदियां हैं और ये किसका महाद्वीप का अंग है? ये उत्तरी अमेरिका का ही हिस्सा है। किसका अंग है ये? उत्तरी महाद्वीप, उत्तरी अमेरिका का ही हिस्सा है। मिसिसिपी, मिसौरी और ओहियो क्या है? ये तीनों नदियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे गहरी और बड़ी ग्रांड कैनियन किस नदी पर स्थित है? विश्व की सबसे गहरी और बड़ी ग्रांड कैनियन किस नदी पर स्थित है? तो देखिए बहुत फेमस है ये, और ये क्या है? यह है कोलोराडो नदी पर स्थित है। कहाँ पे स्थित है ये? इसको हम ग्रांड कैनियन भी कहते हैं और ग्रांड कैनियन के नाम से ही ये जानी जाती है। और ये कहाँ पे स्थित है? कोलोराडो नदी पर स्थित है। उत्तरी अमेरिका की ये नदी है। तो ये भी बहुत गहरा और बहुत बड़ा गर्त है इसका, तो ये भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट फैक्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कहाँ स्थित है? देखिए ये क्वेश्चन अब कई बार क्वेश्चन पेपर्स में आ चुका है, तो इसको भी आप बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा। विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कहाँ स्थित है? विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कहाँ स्थित है? तो वो है संयुक्त राज्य अमेरिका में और कनाडा के मध्य, जिसका नाम है सुपीरियर झील। कहाँ पे स्थित है? ये है संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए और कनाडा के मध्य है, जो उनकी बॉर्डर लाइन है उस पर है सुपीरियर झील के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित प्रसिद्ध पाँच झीलों के नाम बताएँ। देखिए इनमें से एक झील तो कौन सी है? एक झील तो वो है जो विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है, यानी कौन सी है? आपको सबको पता है कौन सी झील है? सुपीरियर झील। और दूसरी सबसे ता, दूसरी सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कहाँ पे थी? अफ्रीका में थी, जिसका नाम विक्टोरिया था। और अब हम पूछ रहे हैं कि जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित प्रसिद्ध पाँच झीलों जो हैं, जिन जो बहुत फेमस हैं, वो कौन कौन सी हैं? तो उनका नाम है सुपीरियर झील, मिशिगन झील, ह्यूरन झील, इरी झील और ऑन्टेरियो। यानी सुपीरियर, मिशिगन, ह्यूरन, इरी और ऑन्टेरियो, ये पाँचों झील हैं जो बहुत ही फेमस हैं और इनको महाझील का स्थान भी कहा जाता है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा फेमस है। सुपीरियर तो सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है और इस वजह से ये बहुत इंपॉर्टेंस अपने आप में रखती हैं। यूएस और कनाडा के एक तरीके से बॉर्डर लाइन पे ये सभी स्थित हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंस रखती हैं। नेक्स्ट देखते हैं, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप किन जल क्षेत्रों द्वारा घिरा है? दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप, देखिए उत्तरी अमेरिका के जस्ट नीचे दक्षिण अमेरिका हिस्सा है। अमेरिका जो देश है, ये जो संयुक्त राष्ट्र अमेरिका है, वो कहाँ पे है? उत्तरी अमेरिका में है। दक्षिण अमेरिका केवल दक्षिण नाम ही महाद्वीप का दक्षिण अमेरिका है, लेकिन ये अमेरिका इसका हिस्सा, मतलब इसमें अमेरिका देश नहीं है। ये जस्ट क्षेत्र प्रधानता की वजह से इसको दक्षिण अमेरिका के नाम से जाना जाता है। ये दक्षिण अमेरिका महाद्वीप है, ठीक है। और यूएसए जो संयुक्त राष्ट्र अमेरिका है वो किसका हिस्सा है? उत्तरी अमेरिका का हिस्सा है। अब हम बात कर रहे हैं दक्षिण अमेरिका महाद्वीप किन जल क्षेत्रों द्वारा घिरा है? उत्तरी अमे, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप किन जल क्षेत्रों द्वारा घिरा है? तो वो कौन से हैं? उत्तर में कैरिबियन सागर है, पश्चिम में प्रशांत महासागर है और पूर्व में अटलांटिक महासागर इसमें स्थित है। उत्तर में कैरिबियन सागर, पश्चिम में प्रशांत महासागर और पूर्व में अटलांटिक महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
दक्षिण अमेरिका का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश कौन सा है? दक्षिण अमेरिका का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश कौन सा है? देखिए, ये देश है ब्राजील और ये बहुत इंपॉर्टेंस रखता है क्योंकि दक्षिण अमेरिका में एक तो सबसे बड़ा क्षेत्र ये घेरे हुए हैं। दूसरा एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि जो अमेजन के जंगल हैं उसका भी बहुत बड़ा हिस्सा ब्राजील के अंदर आता है। तो ये इसमें बहुत सारे ऐसे ब्राजील के अंदर ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंस रखती हैं, इसलिए इस देश के बारे में थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए आपको कि ये दक्षिण अमेरिका का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश कौन सा है? ब्राजील है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सीधा। विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला का क्या नाम है? विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला का क्या नाम है? एक बात तो आपको ये पता होगी कि इसकी जो सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला है वो कहाँ पे स्थित है? दक्षिण अमेरिका में स्थित है। और दक्षिण अमेरिका जो विश्व का चौथा बड़ा महाद्वीप है क्षेत्रफल की दृष्टि से, ठीक है, तो वहां पर जो सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला है उसका नाम क्या है? एंडीज पर्वत श्रृंखला है। एंडीज पर्वत श्रृंखला है विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला मानी गई है, ठीक है। और ये अमेरिका के पश्चिम में स्थित है, ये दक्षिण अमेरिका के पश्चिम में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एंकाकागुआ, एंकाकागुआ पर्वत किस पर्वत श्रृंखला का हिस्सा है? एंकाकागुआ पर्वत किस पर्वत श्रृंखला का हिस्सा है? देखिए, एंकाकागुआ जो है वो सक्रिय ज्वालामुखी भी है एंकाकागुआ, और ये एंडीज पर्वत श्रृंखला का हिस्सा है, ठीक है। तो ये दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंचा पर्वत शिखर भी है। क्या है? एंकाकागुआ जो है वो दक्षिण अमेरिका का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है और ये किसका हिस्सा है? ये आपका एंडीज पर्वत श्रृंखला का ही हिस्सा है और ये सक्रिय ज्वालामुखी भी है। इस बात को आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस देश में स्थित है? विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस देश में स्थित है? तो देखिए, ये दक्षिण अमेरिका के वेनेजुएला में स्थित है और इसको हम बहुत अच्छे से जानते हैं, एंजेला फॉल, एंजेला जलप्रपात। ये बहुत ही फेमस है और बहुत अच्छा पिकनिक स्पॉट है, डेफिनेटली आप भी घूमने जाइएगा इसमें, ठीक है। वेनेजुएला, वेनेजुएला देश है जो दक्षिण अमेरिका का एंजेला फॉल यानी एंजेल जलप्रपात जो है वो यहाँ पर स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं, विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? देखिए, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी थी? नील नदी। वो कहाँ पर स्थित थी? अफ्रीका में। लेकिन यहाँ पूछा जा रहा है विश्व की सबसे बड़ी नदी, एक इंसान लंबा है और एक इंसान थोड़ा मोटा ताजा है तो वो ज़्यादा क्षेत्रफल घेरता है। इसी तरह ये जो नदी है ये ज़्यादा क्षेत्रफल घेरती है, इसी वजह से इसको क्या बोलते हैं, सबसे बड़ी नदी। सबसे लंबी नदी नहीं है ये, सबसे लंबी नदी कौन थी? नील नदी थी। और सबसे बड़ी नदी कौन सी है? अमेजन नदी, जो विश्व का सबसे बड़ा अमेजन जंगलों का क्षेत्र बनाती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अटाकामा मरुस्थल किस देश में स्थित है? अटाकामा मरुस्थल किस देश में स्थित है? देखिए ये बहुत फेमस क्यों है, क्यों इंपॉर्टेंस रखता है? अटाकामा जो है ये मरुस्थल विश्व का सबसे शुष्क क्षेत्र है, विश्व का सबसे शुष्क क्षेत्र है। इसमें जो ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी होती है, आर्द्रता होती है, वो बहुत ज़्यादा कम होती है। इसकी वजह से इसको मतलब बहुत इंपॉर्टेंस देखा जाता है, इंपॉर्टेंट फैक्ट माना जाता है। और ये किस देश में स्थित है? तो ये स्थित है आपका चिली देश में। और चिली देश कहाँ पर स्थित है आपको पता है, ये दक्षिण अमेरिका का हिस्सा है, तो आपको डेफिनेटली याद हुआ होगा। तो देखिए इस चैप्टर में करीबन सेवेंटी फाइव के अप्रॉक्स फैक्ट्स हैं जिनको मैं आगे बताऊंगा। मुझे लगता है कि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं इस पार्ट को यहीं पे ख़त्म करता हूं और नेक्स्ट पार्ट के साथ अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। तब तक के लिए थैंक यू।